अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहती हूँ मैं आपको अपने चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही स्टाइलिश Baby Boy kurta की cutting and stitching बहुत ही आसान एंड simple method से बताऊंगी। जिस method से मैं आपको बताऊंगी इस method से आप किसी भी साइज़ का kurta बहुत ही आसानी एंड simple method से सी सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। अगर मेरा चैनल अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो रेड बटन पर क्लिक करके कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अब आप मुझे फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक नाप भी ले लिया है ताकि मैं आपको मेज़र करना भी सिखा दूँ कि किस तरीके से आपने किसी भी नाप से मेज़र करना है। इस तरीके से आपने लेंथ ले लेनी है और जितनी भी आपकी लेंथ होगी उससे आपने एक इंच ज़्यादा लेना है। और ये जो kurta मैं बना रही हूँ इसकी फ्रंट साइड को हम अलग से कट करेंगे और बैक को अलग से। तो फ्रंट की जितनी भी चौड़ाई होगी आपकी, जितनी भी कुर्ते की चौड़ाई होगी उसकी उससे चार इंच ज़्यादा लेनी है आपने फ्रंट साइड, और बैक साइड आपने हाफ इंच ज़्यादा लेनी है। क्योंकि हम लोग फ्रंट साइड पे डिज़ाइन बना रहे हैं इसलिए हम लोग चार इंच ज़्यादा ले रहे हैं। तो यहाँ पे मैं तीन साल के बच्चे की आपको मेजरमेंट बताऊँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस तरीके से हमने सत्रह इंच तकरीबन इसकी फ्रंट साइड ले ली है और तकरीबन उससे उससे आप लोगों ने चार इंच कम ले लेनी है जितनी भी आप फ्रंट साइड लेंगे उससे चार इंच आपने कम ले लेनी है बैक साइड, क्योंकि बैक साइड में हाफ इंच का मार्जिन हम लोग सिर्फ इसलिए रख रहे हैं ताकि हमें साइड्स फोल्ड करनी है, अदरवाइज़ हमें हमें बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं रखना। फ्रंट पे हमें डिज़ाइन बनाना है इसलिए हमने चार इंच ज़्यादा लिया है। इस तरीके से इसको डबल कर लिया है। और ये तीन साल के बच्चे की मेजरमेंट मैं आपको बता रही हूँ। तीन साल के बच्चे के लिए तकरीबन डेढ़ गज़ कपड़ा लिया है मैंने। लंबाई तकरीबन मैंने यहाँ ले ली है साढ़े इक्कीस इंच, तो ये मेरी तकरीबन साढ़े बीस इंच तक आसानी से रेडी हो जाएगी। यहाँ पे इस तरीके से डबल करके मैं निशान लगा लूँगी। हम इसकी लंबाई और चौड़ाई को निकाल लेंगे इस तरीके से। फ्रंट साइड हमारी चार इंच चौड़ी होगी और बैक साइड हमारी चार इंच कम होगी। तो ये आपने ख़ास ख्याल रखना है अगर आपको ये वाला kurta बनाना है तो। अदरवाइज़ आप सिंपल kurta अगर बना रहे हैं तो उसमें आपको एक्स्ट्रा लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ये बैक साइड आ गई है हमारी, इसको इस तरीके से उल्टा तह कर देंगे। और याद रहे कि आपने उल्टा तह करना है कपड़े को। और ये हमारी फ्रंट साइड हो गई है जो बैक साइड से थोड़ी सी चार इंच चौड़ी होगी। तो यहाँ पे देखें इसको इस तरीके से सेट कर देंगे। अब यहाँ पे हमने जो बैक साइड है उसके ऊपर फ्रंट साइड को रखना है इस तरीके से। दोनों को हमने उल्टा तह कर लिया है। इस तरीके से फ्रंट साइड को बैक साइड के ऊपर रखना है इक्वल करते हुए। यहाँ पे हम लोग सबसे पहले नेक की cutting करेंगे, शोल्डर की cutting अभी नहीं करेंगे। तो नेक की cutting के लिए मैं तकरीबन सवा दो इंच तक चौड़ाई ले रही हूँ गले की और सवा दो इंच ही गहराई लूँगी। ये मैं तीन साल के बच्चे की मेजरमेंट आप, आपको बता रही हूँ, तीन से सवा तीन साल तक के बच्चे की मेजरमेंट। अगर आप किसी और बड़े बच्चे का बना रहे हैं तो अगर आपको गले की मेजरमेंट में कन्फ्यूजन कन्फ्यूजन हो रही हो तो आप मुझसे comment box में पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपको इसकी मेजरमेंट बताऊंगी।
बैक साइड का इस तरीके से हाफ इंच की गहराई पर निशान लगाएंगे, चौड़ाई उतनी ही रहेगी और इस तरीके से हल्की सी गुलाई दे के कट कर देंगे। यहाँ पे बैक साइड की cutting कर लेंगे हम सबसे पहले, और अब मैं फ्रंट साइड को सिर्फ उठाऊंगी और इस तरीके से फ्रंट साइड की cutting कर लूँगी। तो यहाँ पे देखें अब हमें जो डिज़ाइन है वो बनाना है। यहाँ से शोल्डर की आपने मेजरमेंट ले लेनी है अपने कुर्ते की, जितना भी आपका शोल्डर होगा। तो यहाँ पे आपने देख लेना है, जो फ्रंट साइड है इसको उठा लेना है। अब बैक साइड को हमने साइड पे रख दिया, सिर्फ फ्रंट साइड हमने ले ली है और इसके हमने शोल्डर से कट करना है ताकि हमारे शोल्डर के बिल्कुल मिड में ये निशान बने। तो यहाँ पे जितना भी आपको, अगर मुझे यहाँ पे दो इंच पे रेडी करना है, यहाँ पे बिल्कुल नेक से मेरी जो मेजरमेंट है दो इंच तक मैं चाहती हूँ कि मेरा डिज़ाइन आ जाए रेडी होके, तो मैं तीन इंच पे निशान लगाऊंगी। अगर आप चाहते हैं कि आपका तीन इंच पे रेडी होके आए तो आप चार इंच पे लगाएंगे, क्योंकि सिलाई में आके एक इंच आपका कम हो जाएगा। तो मैं चाह रही थी कि मेरा दो इंच पे ये कंप्लीट रेडी हो जाए, तो मैंने तीन इंच पे निशान लगाया और इस तरीके से कट कर लिया। और इस तरीके से हम लोग दोनों साइड को इस तरीके से अलग कर लेंगे। उसके बाद हमने क्या करना है, अब इनका हमने जोड़ लगाना है दोनों साइड का। चार इंच हमने एक्स्ट्रा रखा था, अब एक एक इंच हमने दोनों तरफ से देना है अंदर और सिलाई लगानी है। पूरा एक इंच नहीं दूंगी यहाँ पे मैं आपको, आपने ख्याल रखना है। मैं तकरीबन पौना इंच जितना मैं दूंगी, तकरीबन एक पॉइंट कम एक इंच से। तो यहाँ पे देखें पौने इंच पे मैं इस तरीके से निशान लगा लूँगी जितना मुझे सिलाई में देना है। निशान मैं इसलिए लगा रही हूँ ताकि जब मैं सिलाई लगाऊँ तो मेरी सिलाई जो है बिल्कुल स्ट्रेट आए और बिल्कुल इक्वल कपड़ा आए अंदर, क्योंकि मुझे यहाँ पे डिज़ाइन बनाना है तो अगर कम ज़्यादा हो जाता है कपड़ा तो डिज़ाइन बनने में डिफ़िकल्टी हो सकती है। यहाँ पे देखें इस तरीके से मैं स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर रही हूँ जहाँ मुझे सिलाई लगानी है। सिर्फ इसके लिए हमने चार इंच ज़्यादा लिया था। यहाँ पे देख सकते हैं पौना इंच हमारा दोनों प-, दोनों जो पैनल है उनका अंदर अंदर आएगा, तो दो इंच एक साइड से अंदर चला जाएगा, दो इंच एक साइड से अंदर चला जाएगा, तो हमारा चार इंच कवर हो जाएगा। अब दूसरी साइड पे भी इस तरीके से रखना है। दोनों पैनल्स की सीधी साइड को आपस में जोड़ते हुए अरेंज करना है आपने और उल्टी साइड पे ये निशान लगाने हैं, बस ये आपने ख्याल रखना है। और इस साइड पे भी मैं तकरीबन पौना इंच का ही निशान लगा रही हूँ, एक इंच से एक पॉइंट कम। तो मैं यहाँ आपको बहुत डिटेल में बता रही हूँ और कि आपने पौना इंच का ही निशान लगाना है और पौना इंच की लाइन ड्रॉ करके यहाँ पे देखिए मैंने सिलाई लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद यहाँ पे मैं एक एक इंच का निशान लगाऊंगी इस तरीके से। ये देखिए दोनों साइड पे मैंने एक पौना पौना इंच की सिलाई लगा ली है। उसके बाद मैं ये निशान लगा रही हूँ एक एक इंच के फासले पर। सेम इसी तरीके से आपने दूसरी तरफ भी करना है। मैं एक तरफ आपको करके बता रही हूँ। एक एक इंच तक आपने ऊपर तक निशान लगा लेने हैं। उसके बाद आपने इसका इसमें कट लगाने हैं। कट आपने ये जो हमने सिलाई लगाई थी पौना इंच की, उससे एक पैर के डिस्टेंस, एक पैर का डिस्टेंस पे ये देखें इस तरीके से मैंने लाइन ड्रॉ कर ली है ताकि बिल्कुल सिलाई के पास तक कट नहीं लेके जाना। तकरीबन एक पैर की ये जो मैंने लाइन हाथ से ड्रॉ की है वहाँ तक हमने इसको कट करना है। यहाँ पे देखें इस तरीके से कट करते जाएंगे।
यहाँ पे एक हम बहुत ही खूबसूरत Apliq का डिज़ाइन बनाएंगे जो सीधी साइड पे बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही स्टाइलिश लग रहा था। तो यहाँ पे मैं आपको बनाना बताऊंगी कि वो मैंने किस तरीके से बनाया था। अब इसको क्या करना है, सिलाई को इस तरीके से खोलना है कपड़े को और अच्छे से क्रीज लगा लेनी है ताकि ये अच्छे से बैठ जाए दोनों तरफ से कपड़ा। अच्छा, ये डिज़ाइन जब भी आप बनाएंगे किसी बारीक कपड़े पे बनाएंगे, जैसे आज आजकल गर्मियां हैं तो आप लोग बारीक लॉन के या कॉटन के कपड़े स्टिच कर रहे हैं बच्चों के, तो उस पर ये डिज़ाइन बहुत क्लियर नज़र आएगा। अगर आप किसी मोटे कपड़े पे बनाएंगे तो उस पर सीधी साइड पे नज़र नहीं आएगा। अब ये जो हमने कट लगाए थे उसके दोनों साइड से इस तरीके से हमने मोड़ना है। ये देखें, इस तरीके से दोनों कॉर्नर्स को इस तरीके से मोड़ना है और इस तरीके से ये तकोनी शेप बना लेनी है। यहाँ पे देखें दोनों साइड पे इस तरीके से मोड़ा और ये जो हमने कट लगाया है उससे हमें बहुत आसानी हो गई है शेप बनाने में। इस तरीके से मैं यहाँ पे आपको आयरन से सेट करके बता रही हूँ कि इस तरीके से आप सेट कर सकते हैं। अगर आप बिगनर्स हैं तो इस तरीके से कर सकते हैं। दूसरी तरफ से भी, उसके सामने से भी बिल्कुल इसी तरीके से दोनों नोक को इस तरीके से अंदर की तरफ मोड़ते हुए तकोनी शेप बनाते जाना है और दोनों की नोक आमने सामने होनी चाहिए। बस आपने ये ख्याल करना है कि हमार हमारी जो सामने वाली तकोन है उसके बिल्कुल सामने ही दूसरी भी बने, ऐसा ना हो कि एक आगे हो रही हो और एक पीछे हो रही हो, तो वो अच्छी नहीं लगेगी। तो यहाँ पे मैंने आयरन के साथ आपको सेट करके बताया है, अदरवाइज़ आप हाथ से भी सेट करते जाएं और उसकी हेमिंग करते जाएं। तो यहाँ पे देखें इस तरीके से इसकी तुरपाई कर लेंगे साथ साथ बिल्कुल, और छोटी छोटी आपने तुरपाई करनी है। सिंगल तार धागा डाला है मैंने सुई में और इस तरीके से जिस तरीके से हम तुरपाई करते हैं उसके साथ साथ बिल्कुल हम तुरपाई करते जाएंगे। छोटी छोटी तुरपाई करनी है और बिल्कुल इक्वल करनी है और सीधी साइड पे इसकी बहुत ज़बरदस्त लुक आएगी। यहाँ पे देखें इस तरीके से। यहाँ पे मैंने तो आपको आयरन के साथ सेट करके थोड़ा सा दिखाया है कि अगर आप बिगनर्स हैं तो आप इस तरीके से आयरन से सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सीधी साइड पे इस तरीके से शेड सा नज़र आएगा जो पहनने के बाद बहुत स्टाइलिश लगेगा। यहाँ पे देखें इस तरीके से आप हाथ से भी इस तरीके से मोड़ते जाएं साथ साथ और उसकी तुरपाई करते जाएं तो तो आपके लिए और ज़्यादा आसानी हो जाएगी। थोड़ी सी आपको मेहनत मेहनत करनी पड़ेगी लेकिन ये kurta बहुत स्टाइलिश बनेगा। यहाँ पे देखें इस तरीके से इसकी करते जाएंगे हम लोग। ये देखें दोनों जिस तरीके से हमने कट लगाया उससे इस तरीके से तो कोन बनानी बहुत आसान हो गई है। बस हाथ से इस तरीके से हल्का हल्का फोल्ड करते जाना है दोनों तरफ से और इसकी हेमिंग करते जाना है। और लास्ट से इस तरीके से इसको लास्ट वाली तो कोन को इस तरीके से सीधा करके मोड़ के बस इसकी लगा देनी है, क्योंकि नीचे से वैसे ही फोल्ड हो जाएगा, ऊपर से वैसे ही शोल्डर में आ जाएगा। तो ये देखिए कितना ज़बरदस्त रेडी हुई है हमारी फ्रंट साइड। ये डिज़ाइन बनाने के बाद मेरी जो फ्रंट साइड थी वो बैक साइड के बिल्कुल इक्वल हो गई है, क्योंकि वो जो चार इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया था वो डिज़ाइन में कवर हो गया है। तो अब मैं यहाँ पे इसकी शोल्डर की cutting कर लूँगी। तो आपने ख्याल रखना है ये बनाने के बाद ही आपने शोल्डर की cutting करनी है।
मेजरमेंट ले लेंगे आपके किसी भी कुर्ते से इस तरीके से शोल्डर की जितनी भी मेजरमेंट होगी उसका हाफ ले लेंगे। अगर ग्यारह इंच है तो साढ़े पाँच इंच आपने हाफ ले लेना है। अब यहाँ पे जो मैं तीन साल के बच्चे की ले रही हूँ वो साढ़े पाँच इंच ले रही हूँ। उसके बाद इस तरीके से आपने यहाँ से यहाँ तक की मेजरमेंट ले लेनी है। जितनी भी यहाँ की मेजरमेंट होगी उससे आपने हाफ इंच ज़्यादा ले लेना है सिलाई के लिए। तो यहाँ पे मैं जो ले रही हूँ वो छः इंच ले रही हूँ। तो इस तरीके से बॉक्स बनाएंगे और इसकी गुलाई दे देंगे हम लोग। आर्म होल का एक इंच का निशान लगाऊंगी मैं यहाँ पे, इस तरीके से गुलाई दे दी है। अब हम इसकी cutting कर लेंगे। देख सकते हैं कि हमारा ये जो डिज़ाइन है बिल्कुल शोल्डर के मिड में बना है। बस आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि आपका जहाँ शोल्डर होगा उसके बिल्कुल पास ही ये डिज़ाइन बने। शोल्डर की हल्की सी तिरछी शेप देंगे ऊपर से और हमारी cutting हो चुकी है। अब हम स्लीव्स की cutting कर लेंगे। इस तरीके से कपड़े को डबल करेंगे, उल्टा तह किया है और मज़ीद इस तरीके से डबल कर लेंगे। ये आड़े स्लीव्स मैं कट करूँगी आड़े कपड़े के, तो ये कुर्ते पे अगर आड़े स्लीव्स आप लगाते हैं तो बहुत ज़बरदस्त लगेंगे। तेरह इंच लंबाई ले रही हूँ मैं यहाँ पे, दो इंच का निशान लगाया और इस तरीके से शेप दे दी है। आगे से पाँच इंच का निशान लगाया है और इस तरीके से हम शेप दे देंगे। ये तकरीबन तीन से सवा तीन साल के बच्चे की मेजरमेंट है। आप अपने नाप के अकॉर्डिंग सिएं क्योंकि हर बच्चे की मेजरमेंट डिफरेंट होती है। कोई हेल्दी होता है, कोई लंबा होता है, कोई छोटा होता है, तो आप एक ही मेजरमेंट हर बच्चे पे अप्लाई नहीं कर सकते। तो मैं इसलिए आपको हर वीडियो में नाप लेना ज़रूर सिखाती हूँ कि किसी भी आ, किसी भी कुर्ते को बनाने से पहले उसकी मेजरमेंट ज़रूर लिया करें। यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से cutting हो चुकी है स्लीव्स की। अब हमने फ्रंट साइड ले लेनी है और फ्रंट साइड पे हमने यहाँ पे काज पट्टी और बटन पट्टी बनानी है। काज पट्टी और बटन पट्टी किस तरीके से बनाते हैं मैंने पिछली वीडियो में आपको बहुत डिटेल में बताया है। इस वीडियो में मैं आपको नहीं बता रही क्योंकि यहाँ पे मैं आपको हल्का सा लुक दिखा भी देती हूँ उस वीडियो का। अगर आपने नहीं देखी है तो आपको आइडिया हो जाएगा कि मैंने कितनी डिटेल में ये पिछली वीडियो में बताई थी इसी कुर्ते की पट्टी बनाना। तो क्योंकि मैं आपको बहुत ही डिटेल में बताना चाहती थी इस वजह से मैंने उसकी एक सेपरेट वीडियो बनाई थी और वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, अदरवाइज़ आई के बटन पे क्लिक करने पे भी आपको मिल जाएगा और वहाँ से आप सीख सकते हैं कि किस तरीके से मैंने इसका इस कुर्ते का नेक रेडी किया था। वीडियो बहुत लंबी हो जाती है अगर मैं इसमें ये भी सब बताती तो मैं नहीं चाह रही थी कि वीडियो बहुत लंबी हो। जो चीज़ मैं पहले सिखा चुकी हूँ वो मैंने इस वीडियो में दोबारा रिपीट नहीं की है। तो होपफुली कि आपको बिल्कुल भी कन्फ्यूजन नहीं होगी ये वीडियो देखने के बाद इसका नेक बनाने में। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने बहुत डिटेल में पुरानी वीडियो में ये सिखा चुकी हूँ। अगर आपने मेरी बाकी कुर्तों की वीडियोस नहीं देखी हैं तो वो भी जाके ज़रूर देखिएगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। मैं बहुत ही स्टाइलिश डिफरेंट स्टाइल के कुर्ते पहले भी सिखा चुकी हूँ। तो यहाँ पे देखिए नेक मेरा रेडी है और अब हमने इसके शोल्डर अटैच करने हैं। दोनों सीधी साइड्स को आपस में जोड़ते हुए इस तरीके से शोल्डर की हमने सिलाई लगानी है। यहाँ देखिए सिलाई लगा ली है मैंने।
उसके बाद हमने स्लीव्स अटैच करने हैं। स्लीव्स की इस तरीके से रखते हुए दोनों साइड पे इस तरीके से सिलाई लगानी है। यहाँ पे देखें, ये स्लीव्स दोनों तरफ से मैंने अटैच कर लिए हैं। अब ये जो किनारी हमने लगाई थी नेक पे, वही किनारी मैं स्लीव्स के आगे भी लगाना चाह रही हूँ, तो वो किस तरीके से लगाऊंगी वो देख सकते हैं। इस तरीके से मैंने ये कट करके रखी हुई है और इसकी इस तरीके से सिलाई लगाएंगे उल्टी साइड पे। ये देखें, उल्टी साइड पे सिलाई लगाई है और इसको अब इस तरीके से करके आपने सीधी साइड पे फोल्ड कर देना है। ये वही किनारी है जो मेरी इस सूट के कपड़े के किनारे से उतरी थी और उसको मैंने यूटिलाइज़ कर लिया है इस वीडियो में और ये बहुत ही स्टाइलिश लुक दे रही थी। तो यहाँ पे देखें, इस तरीके से लगा सकते हैं। दोनों स्लीव्स पे इसी तरीके से मैं लगा रही हूँ और इससे भी बहुत ही डिफरेंट हो गया था kurta मेरा। उल्टी साइड पे आपने रख के लगानी है, उसके बाद उसको सीधी साइड पे इस तरीके से फोल्ड कर देना है। यहाँ पे देखिए स्लीव्स की आगे दोनों तरफ ये पट्टी लगा ली है मैंने। अब हमने क्या करना है, दोनों उल्टा करना है कुर्ते को और स्लीव्स की यहाँ की सिलाई लगानी है। आगे से जितने भी लूज़ रखने हैं आपको स्लीव्स उतने आप ले सकते हैं अपने नाप के अकॉर्डिंग। मैं यहाँ पे साढ़े चार इंच ले रही हूँ। यहाँ पे हल्की सी शेप देंगे और यहाँ पे अब चाक तक की मेजरमेंट जो है आप किसी जो भी आपके पास नाप है उससे मेजर कर लेंगे कि यहाँ से यहाँ तक जितनी भी आपकी मेजरमेंट होगी उतने पे निशान लगा लेंगे। मेरी यहाँ पे तकरीबन ये देख सकते हैं आप, मैं यहाँ पे ले रही हूँ तकरीबन नौ इंच के करीब। दोनों साइड पे इसी तरीके से नौ इंच पे निशान लगा लूँगी। दूसरी तरफ स्लीव्स पे भी इसी तरीके से आपने मैं साढ़े चार इंच का लगा के आगे से इस तरीके से यहाँ पे देखें, यहाँ से यहाँ तक मैंने सिलाई लगा ली है। दामन मैंने फोल्ड किया है तकरीबन हाफ इंच जितना, साइड से बारीक बारीक फोल्ड कर लिया है। कुछ भी यूनिक नहीं किया है तो इसलिए मैंने वो नहीं दिखाया। सिंपल साइड से बारीक बारीक डबल फोल्ड की है, दामन डबल फोल्ड किया है और ये शेप की सिलाई लगाई है। उसके बाद हम हमने नेक रेडी करना है। नेक रेडी करने के लिए हम इस तरीके से पहले आगे जो पट्टी हमने ये बनाई थी काज पट्टी, उसको हल्की सी तिरछी शेप देंगे। इससे बड़ा ज़बरदस्त सा लुक आएगा जब हम इसकी पट्टी लगाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से। अब हमने इस पर जो पट्टी लगानी है वो कट कर लेंगे। अरेब में इस तरीके से पट्टी कट करेंगे। आपकी मर्ज़ी है, अगर आप इस कुर्ते के ऊपर ये वाली पट्टी वाला नेक बहुत ज़बरदस्त लगेगा, लेकिन अगर आप शेरवानी कॉलर लगाना चाहते हैं तो उसकी वीडियो भी मैं पहले बना चुकी हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वो भी आप देख सकते हैं। आप जिस तरीके से भी नेक बनाना चाहते हैं उस तरीके से बना सकते हैं। इस पट्टी को इस तरीके से सीधी साइड पर रखते हुए नेक के थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ाते हुए इस तरीके से लगा लेंगे सबसे पहले।
ये kurta ये कुर्ते का डिज़ाइन थोड़ा सा तरीज़ों वाले कुर्ते से रिलेट करता है, तो इसलिए यहाँ पे मैंने ऊपर मगज़ी लगाई है, क्योंकि तरीज़ों वाले कुर्ते पे ऊपर की तरफ शेरवानी कॉलर अच्छी नहीं लगती है। तो यहाँ पे देखें आगे की तरफ से इस तरीके से डबल फोल्ड करते हुए फिर सिलाई लगाएंगे। और लेकिन अगर आपको फिर भी शेरवानी कॉलर पसंद है तो आप वो बना सकते हैं, लेकिन मैं आपको यही बोलूँगी कि अगर आप अभी समर के लिए बना रहे हैं, गर्मियों के लिए, तो आप बच्चों को इस तरह के नेक पहनाएं तो बहुत ज़्यादा उनके लिए कंफर्टेबल रहेंगे। यहाँ पे हल्का सा मैं ट्रिम करके इसको फिर फोल्ड करूँगी तो ये बहुत ही अच्छे से इसकी नोक बाहर नहीं निकलेगी। जब मोस्टली हम फोल्ड करते हैं तो नोक बाहर की तरफ आ रही होती है, तो वो नहीं आएगी अगर हम हल्का सी उसकी नोक को ट्रिम कर देंगे तो। अब इस तरीके से उल्टी साइड पे इस तरीके से इस पट्टी को फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेंगे बिल्कुल किनारे किनारे पे। यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से नेक भी हो चुका है मेरा रेडी और kurta कम्प्लीटली रेडी हो चुका है। ये बनने के बाद बहुत ही स्टाइलिश एंड बहुत ही डिफरेंट लग रहा था। मैंने पहले बहुत सारे कुर्तों के डिज़ाइन सिखा चुकी हूँ, मैंने इस वीडियो में कुछ डिफरेंट करने की कोशिश की है और बहुत आ, कुछ स्टाइलिश बनाने की कोशिश की है। होपफुली कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। यहाँ तक वीडियो देखिए, लाइक किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। मुझे comment box में ज़रूर बताइएगा ये kurta आपको कैसा लगा है। नेक्स्ट कौन सी वीडियो देखना चाहते हैं ये भी ज़रूर बताइएगा। अगर मेरे चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन पे भी क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अगर मेरा न्यू चैनल आपने SUBSCRIBE नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट अगेन बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगी, तब तक के लिए मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।